नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशन चैनल में। तो आज के वीडियो में हम एक ऐसी बीमारी के बारे में सीखने वाले हैं कि जिसको देख के आपको ऐसा लगेगा कि ये कोई स्किन डिसीज है, पर ये स्किन की बीमारी नहीं है, पर कुछ और ही है। तो ये क्या है तो उसको हम डिटेल में समझते हैं आज के वीडियो में। तो यहाँ पे ये जो पीक है उसमें जो स्किन के ऊपर इस तरह से जो रैशेस और दाने बने हुए देखकर आपको ऐसा लगेगा कि ये कोई पिंपल्स या फिर कोई स्किन डिसीज हुई है, कोई एलर्जिक रिएक्शन हुई है, या फिर ये वाले ऐसे ब्लिस्टर देख के आप ऐसा कहोगे कि शायद ये चिकन पॉक्स है, पर ये चिकन पॉक्स भी नहीं है। इसमें इस तरह से आपके हथेलियों में भी दाने जो है वो बनने लगते हैं। तो इसके कुछ और भी हेल्थ प्रॉब्लम्स हम देखते हैं, जैसे कि जब भी ये प्रॉब्लम होती है तो जो पेशेंट है उसकी जो लिम्फ नोड है वहाँ पे सूजन बन जाती है। फिर फुंसियों से दानों का बढ़ना के पहले फुंसियाँ होती है, फिर ये दाने जो है वो बढ़ने लगते हैं और उसमें कई बार पानी जैसा लिक्विड भी भरा हुआ आपको देखने को मिलता है और वहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा तेज़ खुजली होने लगती है और पीले रंग के एक तरल पदार्थ से भरे घाव या फिर जो दाने हैं वो आपको वहाँ पे देखने को मिलते हैं। तो ये जो सभी सिम्टम्स है वो इंडिकेट करते हैं कि आपको मंकीपॉक्स की बीमारी हो सकती है। तो सीखते हैं डिटेल में मंकीपॉक्स के बारे में। तो सबसे पहले हम उसके बारे में डिटेल में एक इंट्रोडक्शन समझते हैं, फिर उसके रीज़न क्या है, सिम्टम्स, डायग्नोसिस और ट्रीटमेंट एंड medicine के बारे में समझेंगे। तो मंकीपॉक्स क्या है कि जैसे चिकन पॉक्स एक वायरस के कारण होता है, ऐसे ही मंकीपॉक्स भी एक वायरस के कारण होने वाली बीमारी है और स्पेशली एक संक्रामक रोग है जिसमें दाने, बुखार और अन्य गैर दाने लक्षणों के एक से पाँच दिन बाद विकसित होते हैं। मतलब कि इस तरह से ये जो दाने दाने जो है वो चेहरे पे, हाथ पे या फिर शरीर के किसी भी पार्ट में जो है वो देखने को मिलते हैं। फिर बुखार आता है पेशेंट को और जो शुरुआत किस तरह से होती है तो सपाट धब्बों से होती है, मतलब कि एक प्लेन धब्बे देखने को मिलते हैं कि मान लो कि ये वाला इस तरह से एक प्लेन धब्बा दिखेगा, वहाँ पे एक छोटा सा ऐसा आपको ब्लिस्टर जैसा दिखेगा और फिर धीरे धीरे वहाँ पे इस तरह से एक बम्पी फॉर्मेशन होता है कि जिसके अंदर पीले रंग का एक पदार्थ यानी कि जो फ्लूइड है वो भरा हुआ आपको दिख जाता है। और जब ये सूख जाता है कई बार तो वो एक पपड़ीदार हो जाता है, जैसे पपड़ी हो जाती है एक्जिमा के अंदर ऐसे, और वो जो है वो वहाँ से गिर जाती है या फिर निकल जाती है।
तो जैसे हम यहाँ पे मंकीपॉक्स के बारे में सीख रहे हैं, ऐसे ही आपको अलग अलग बीमारियों के बारे में सीखना अच्छा लगता है, उनके उपचार के बारे में सीखना अच्छा लगता है। तो हमारी जो बुक है डिसीज एंड ट्रीटमेंट, उसको आप ज़रूर से ऑर्डर कर सकते हैं कि जिसके अंदर हमने अलग अलग बीमारियों के बारे में सिखाया है, उनके उपचार के बारे में। तो ये बुक को ऑर्डर करने के लिए आप हमें यहाँ पे दिए गए नंबर पे Whatsapp कर सकते हैं। अब टॉपिक पे वापस आते हैं। तो मंकीपॉक्स में जो हमने अभी समझाया उस तरह से डे बाय डे इस तरह से ग्रोथ होती है कि आप डे टू में देखें जब भी इसके सिम्टम्स देखना शुरू होते हैं तो शुरुआत में इस तरह का ये ब्लिस्टर या फिर बॉयल बनता है। फिर धीरे धीरे डे थ्री की आप कंडीशन देख सकते हैं, day five and then day ten. तो धीरे धीरे वो जो है वो इस तरह से पपड़ीदार बन जाता है और कई बार उसमें फ्लूइड भी जमा होती है। तो रीज़न हम देखें तो एक रेयर डिसीज़ है कि जो एक एमपॉक्स करके जो वायरस है, ये वायरस के संक्रमण के कारण, उसके इन्फेक्शन के कारण ये बीमारी जो है वो फैलती है। और ये एक वायरस है कि जो स्मॉल पॉक्स का ही एक कैटेगरी है, तो स्मॉल पॉक्स वायरस जो है उसके कारण ये प्रॉब्लम होती है। सिम्टम्स के हम देखें तो स्किन के ऊपर तो हमें ब्लिस्टर वगैरह देखने को मिल जाते हैं, बॉयल्स देखने को मिल जाते हैं, पर और दूसरे कौन से सिम्टम्स डेवलप होते हैं पेशेंट के अंदर, तो यहाँ पे हम देखिए तो ठंड लगना कि जिसको हम कहते हैं चिल्स कहते हैं, काफ़ी ठंड लगती है, थकावट महसूस करता है पेशेंट यानी कि फटीग, बुखार आ जाता है, फीवर रहता है यहाँ पे ये प्रॉब्लम के अंदर, हेडेक रहेगा यानी कि सिर दर्द, फिर मांसपेशियों में आपके दर्द रहता है, पीठ में दर्द रहता है, मतलब कि जो मसल्स के अंदर पेन रहता है, बैक पेन रहता है, और स्किन के ऊपर जो रैशेस बनते हैं जो हमने अभी देखे, और लिम्फ नोड में सूजन आ जाती है और आप जो है वो कमजोरी, फटीग जैसा और थकावट जैसा महसूस करते हैं। कुछ और सिम्टम देखें तो छाती में कई बार दर्द होता है, बोलने में कठिनाई, कई बार पेशेंट होश खो बैठा है, सांस लेने में तकलीफ होती है, गर्दन में और दर्द या फिर गर्दन में अकड़न जैसा जो है वो महसूस करते हैं। तब बात करते हैं कि डायग्नोसिस कैसे होगा। तो डायग्नोसिस के लिए और सबसे पहले एक फिजिकल एग्जामिनेशन है कि जो साइन एंड सिम्टम्स है उसके बेसिस पे डायग्नोसिस होता है। फिर एक टिश्यू कल्चर टेस्ट किया जाता है कि जहाँ पे इस तरह का प्रॉब्लम हुआ है वहाँ से सैंपल लेके उसका कल्चर टेस्ट किया जाता है और देखा जाता है कि कौन से माइक्रो ऑर्गेनिज्म की ग्रो हो रही है। फिर मंकीपॉक्स का स्पेशली पॉलीमराइज चेन रिएक्शन जो टेस्ट होती है, जैसे कि किसी भी वायरस में एक पीसीआर टेस्ट किया जाता है, ऐसे ही इसमें भी एक पीसीआर टेस्ट से भी कंफर्मेशन होती है। और रैपिड टेस्ट किट भी एक आती है, जैसे कोरोना वायरस में था ऐसे ही इसमें भी एक रैपिड किट आती है कि जिसके अंदर अगर दो लाइन इस तरह से पॉजिटिव बनती है तो आपका टेस्ट पॉजिटिव। यहाँ पे देखिए तो ये इनवैलिड रिजल्ट है, यहाँ पे भी इनवैलिड है और यहाँ पे ये नेगेटिव बनता है। पर जब भी दो लाइन यहाँ पे बनती है तो वो एक पॉजिटिव टेस्ट जो है वो माना जाता है। ट्रीटमेंट की हम बात करें तो कुछ होम रेमेडीज़ रहेगी। कूल बाथ रहेगा, मतलब कि और ठंडे पानी से नहाना, इतना भी ठंडा नहीं कि जिससे ज़्यादा ठंड लगे, बट थोड़ा सा ठंडा गर्म पानी यहाँ पे यूज़ नहीं कर सकते। कैलेमाइन लोशन अप्लाई कर सकते हैं जहाँ पे ये प्रॉब्लम हुई है। और फीवर होता है तो उसके लिए पैरासीटामोल का एक ऑप्शन अच्छा बनता है। और इचिंग और रैशेस के लिए एंटीहिस्टामिन की जो सिम्टम बेस हो गया और एंटीवायरल ड्रग्स का एक ऑप्शंस बनता है। तो होम रेमेडीज़ की हम बात करें तो कोई अच्छा हेल्दी खाना, हेल्दी डाइट दे सकते हैं, फ्रूट जूसेस वगैरह पेशेंट ले सकता है कि जिससे उसके अंदर एक स्टेमिना बना रहे, बिकॉज यहाँ पे थकावट आ जाती है, कमजोरी रहती है, तो ये प्रॉब्लम हम सॉल्व कर सकें। तो जो फीवर आता है उसके लिए पैरासीटामोल ही एक बेस्ट ऑप्शन है कि उसका कोई भी ब्रांड यूज़ कर सकते हैं। 500 मिलीग्राम दिन में एक या दिन में दो बार ले सकते हैं, पर मैक्सिमम तीन या चार टैबलेट से ज़्यादा यूज़ ना करें, वरना लीवर के ऊपर भी असर हो सकती है। तो पैरासीटामोल ज़्यादा डोज में लेने की ज़रूरत नहीं है, दिन में एक या फिर दिन में दो और मैक्सिमम तीन बार 500 मिलीग्राम वाला डोज प्रिस्क्राइब किया जा सकता है। तो यहाँ पे मैं फिर से आपको बता दूं कि जो बुक है उसको ज़रूर से परचेस कर सकते हैं। बुक को परचेस करने के लिए आप यहाँ पे दिए गए नंबर पे हमें Whatsapp कर सकते हैं। सेकंड जो ऑप्शन है कि एक प्रिवेंशन के लिए भी रहता है, और उसके पहले हम जानें कि कुछ वायरस एंटीवायरल जो मेडिकेशन है वो है, बट एक वैक्सीनेशन भी इसकी अवेलेबल रहती है, तो वैक्सीनेशन भी करवा सकता है प्रिवेंशन के लिए। पर अगर ये प्रॉब्लम होती है तो दूसरा जो ऑप्शन है वो है एंटीवायरल फर्स्ट लाइन ड्रग कि जिसका यहाँ पे हम देख रहे हैं टीपॉक्स कैप्सूल करके एक है कि जो 200 मिलीग्राम के स्ट्रेंथ में अवेलेबल है, और उसका कंटेंट हम बात करें तो टेकोविरिमेट करके है। 42 कैप्सूल्स यहाँ पे अवेलेबल है और प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन ही रहती है। इंजेक्शन रहता है सिंगल डोज का 10 एम जी पर एम एल और कैप्सूल रहती है और 600 एम जी ट्वाइस जितना डोज जो है वो पेशेंट को लेना होता है डेली फॉर 14 डेज। तो एक प्रॉपर मेडिकल सुपरविजन में ये प्रिस्क्राइब किया जाता है। और तीसरा ऑप्शन यहाँ पे है एंटीवायरल में ही, वो है सीडोफोविर के इंजेक्शन का, कि यहाँ पे मार्केटेड फॉर्मुलेशन है एमक्योर का, वो है सिडनाविर करके, कि जिसके अंदर 75 एम जी ड्रग है 1 एम एल के अंदर। पर यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शन लिखी है कि dilute before use for IV infusion only, मतलब कि सिर्फ और सिर्फ आईवी से ही उसको दिया जाता है और ये 5 एम एल के सिंगल यूज वायल में ये अवेलेबल है।
तो अगर कोई प्रेग्नेंट है और उसको ये प्रॉब्लम होती है तो सीडोफिवर जो है वो यूज़ नहीं होती और एक प्रॉपर मेडिकल सुपरविज़न में ही ये दवाइयाँ जो है वो यूज़ की जाती है। तो अगर आपको मेरा ये वाला वीडियो अच्छा लगा तो यहाँ पे क्लिक करके हमारा ये वीडियो भी देख सकते हैं और ऐसे ही बहुत सारे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए PHARMAROCKS की यूट्यूब चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें। So good luck and all the best.